हालो फ्रेंद्स वेलकम डू स्नेल स्नू एरा तो आज हम देखने वाले हैं हमारे बालकौनी का हमें मेक और करना है उसमें हम देखने वाले हमें फाइब्रिकेशन का काम करवा आया है एलेक्ट्रिक का Fittin ग्रील को किस तरीके से आप color करने वाले हो और उसके बाद water का fitting ये सारा कुछ इस video में हम देखने वाले है चलो तो फिर video start करते हैं ये जो है हमारा balcony है पहले पूरा खुला हुआ था हमारा balcony काफी बड़ा है उससे क्या होता था अगर कभी बारिश वगरे आ जाती है तो वो पानी direct हमारे घर के अंद सबसे पहले वहाँ पे एक structure मना दिया जिससे कि उनको shade डालने में आसानी हो जाएगी यहाँ पे fabrication वाले भाईया आके काम कर रहे हैं और ये जो है नीचे उनका सामान आ गया fabrication का जो की side में वगरे लगने वाला है ग्रिल्स है जो side में लगने वाली है एक तो हमारा फिक प्लोहर है तो थोड़ा septi का भी problem रहता है balcony से अगर नीचे देखो तो थोड़ा डर लग जाता है इसके लिए फिर हमने यहाँ पे side से पूरा ग्रिल्स वगरे रगवा दिये है और pot रखने के लिए थोड़ा space भी बनवा लिया है जैसे कि यह वाला space जो है हमने pot रखने के लिए बनवाया है उससे क्या होगा हम pots भी रख सकते है और नीचे थोड़ा maze भी नहीं होगा और नीचे वाला space है आप पूरा वो यूज़ कर सकते है इस प्रकार से यह जो पूरा fabrication का काम बनने में हमें बनवाने में हमें लगबग दो दिन लग गए और वो होने के बाद पूरा cleaning वगरे करने में हमें पूरा इस उसके बाद next जो पार्ट है वो हमें करवना था water का fitting और electric का fitting यहाँ पे हमने यह जो है पूरा electric का fitting करवा रहे हैं यह भाईया यहाँ पे हमने एक switchboard लगवा दिया है ताकि कभी आपको यहाँ पे मुझे washing machine भी रखना है इसलिए यहाँ पे हमने water का भी connection लेना है और electric का भी connection लेना है इसके लिए यहाँ पे एक switchboard होना काफी ज़रूरी था अंतर का switchboard है वो तो नहीं हमेशा use कर सकते इसलिए हमने यहाँ पे बाहर switchboard भी दे दिया और यहाँ से जो है यह water का connection कर रहेते हैं इस प्रकार से यहाँ पे हमने एक basin लगवा लिया है और यहाँ पे जो है हमारा electric का और water का दोनों भी connection पूरे हो गया है कुछ इस प्रकार से यह यहाँ पे water का connection दे के यहाँ पे side में और एक नल के रिए जगा छोड़ दी है और यहाँ पे जो है हमारे electric board का भी fitting हो गया और water का भी fitting हो गया और यहाँ पे जो है electric का board भी लगवा दिया है अब हमारा next step था उसकी हमें जो है यह grill का coloring करना था जब fabrication का work उन्होंने करके दिया था तब उन्होंने सिर्फ इसको एक coat करके दिया था और वो coat भी जो था वो primer का था इसके लिए अब हमें इसका coloring start करना था इसके लिए सबसे पहले हमने इसको एक Asian paint का primer का वन लिटर का डबाला के रेड़ वाला है ये उसको सबसे पहले हमने primer करवा लिया primer करने से क्या होगा उसको जो है rust वगरे लगने का ज्यादा डर नहीं रहता है इसके लिए box खून ले के बाद हमने इसको अच्छे से mix कर लिया और यहाँ पे हमने एक pot में डाल प्राइमर का code लगा रहे है कुछ इस प्रकार से आप roller के health से भी कर सकते हैं और छोटे brush के health से भी इसको कर सकते हैं मुझे थोड़ा brush से करना easy लगा इसलिए हम लोग जो है इसको brush से कर रहे थे और आपको आसन लगता है तो आप छोटा roller का भी यूज़ कर सकते हैं इस प्रकार से हमने जो सारा जो हमारा grill है उसको प्राइमर का पहले code कर दिया अच्छे से उपर से नीचे से सारा जो हमने प्राइमर करना start कर दिया और प्राइमर करने के बाद हमने इसको एक दिन के लि करा था रिडिश कलर में था यह प्राइमर इससे क्या होगा कलर भी आपका अच्छा बैटेगा grill को और रस्ट वगरे रगने का भी डरने रखता इसके लिए हमने सारे जो ग्रील है हमारे उसको हमने प्राइमर का एक कोट कर दिया उपर से भी इस प्रकार से सारा हमारा प्र यूज किया है इमल्शन प्रेंट जो कि हम मैंने वाइट कलर में मंगवाय था इसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया क्यूंकि नीचे जो है कलर बैठा रहता है इसलिए आप डबा खुलने के बाद इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लो और एक पॉट में लेके बाकी क इसके लिए फिर हमने पॉट में निकाल लिया और उसका जो जहां पर हम जो आप कर रहे हैं पेंट कर रहे हैं वाइट वाला सारे ग्रील को हम वाइट कलर से जो है अच्छे से पेंट कर रहे हैं सारे ग्रील को नीचे से उपर से साइट से हम जहां जहां से हमें पॉसिबल हो वहां से हम इसको वाइट कलर के पेंट से पेंट कर रहे हैं पेंट आप आपके कलर के हिसाब से चॉइस से भी ले सकते हो मुझे वाइट में करना था इसलिए फिर मैंने वाइट वाला एक लिटर का बॉक्स मगवाया था इस प्रकार से हमने सारा जो ग्रील है जो हमारा खिड़की का भी है और जो हमने अभी फैब्रिकेशन का वर्क भी किया है यह सारे ग्रील को हमने वाइट कलर से पेंट कर दिया जो शेड भी है चोटा वाला उसको भी हमने वाइट कलर से पेंट करवा दिया इस प्रकार से जो सारा जो है हमारा paint हो गया था यहाँ पे हमने white के दो coat करवाय थे उसके बाद जो सामने वाला grill है उसको भी हमें पहले जहाँ पे मैंने pots रखे थे already उसको भी paint करना था पर वहाँ पे क्या हुआ पता है यहाँ पे एक चोटा bird था और उसके दो चोटे चोटे बेबी थी इसलिए फिर मैंने यह वाला portion जो है नहीं किया था यह सबसे last में किया मैंने और last में करने के बाद भी वह जहाँ पे वह चोटा bird था और उसके चोटे बेबी थे वह मैंने नहीं हटाया थे उत्ता portion मैंने छोड़ दिया था वह खुद होके जाने के बाद ही मैंन और next step था हमारा coloring वाला था इसलिए मैं जो सारे जो walls है वो अच्छे से clean कर रही हूँ पानी से इस प्रकार से हम सारे जो walls है हमारे clean कर देंगे पानी के help से और इसके next day हम क्या करेंगे इसका coloring start कर देंगे अच्छे जब पूरा wall के उपर से हम जो है dust अगरे निकाल देंगे ताकि कल हमें coloring करने में कोई problem ना हो और color अच्छे से बढ़ जाएगा इस प्रकार से सारा जो coloring है मैंने अच्छे से clean कर रहा लिया सारे walls जो है balcony के वो भी अच्छे से clean कर रहा लिये इस प्रकार से हमारा जो है आधा काम हो गया इसका बाकी का काम जो है हम नेक्स पार्ड में देखेंगे तब तक के लिए thank you